दोस्तों, Adani group की बात की, यहाँ पे कुछ बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल के आ रही है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे फॉरेन बड़े पोर्टफोलियो इन्वेस्टर ने जम के पैसे कमाए Adani group में, किसने कितना निवेश किया उसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से, जो सारा डाटा सामने निकल कर आ रहा है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि दिल्ली हाई कोर्ट से एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, कह सकते हैं कि चौंकाने वाली खबर निकल के आ रही है Adani group को लेकर, उसको इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे। और आज क्या रणनीति बन रही है Adani group के शेयरों में, क्या इस समय खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि बाजार तो ज़बरदस्त दौड़ रहा है, चाहे इंडिया का बाजार हो या फिर यूएस का बाजार हो, सभी जगह पे शानदार तेजी का वातावरण बना हुआ है, बहुत सारा पैसा आ रहा है। इस समय लोग आईपीओ में भी जम के पैसे कमा रहे, तो क्या Adani group में निवेश करना चाहिए, क्योंकि Adani group ऑलरेडी पहले लोगों को मालामाल कर चुका है कोरोना के बाद, क्या वैसी तेजी फिर बनेगी, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम बात कर ले Adani ports and special economic zone की, तो स्टॉक इस समय 1077 के आसपास ट्रेड कर रहा है, जहां पे 0.31% की तेजी है। तेजी बड़ी तो नहीं है लेकिन काफ़ी अच्छा कर रहा है। अब आप देख सकते हो कि Adani एंटरप्राइजेस लिमिटेड की बात की, यह 2949 के स्तर पर आपको ट्रेड करता हुआ दिखा देगा, जहाँ पे 0.28% की मामूली सी तेजी है। यानी अभी फिलहाल एक तरह से देखें तो ट्रिगर का इंतजार हो रहा है इन स्टॉक में। Adani पावर की बात करें तो 533 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 0.28% की थोड़ी सी गिरावट दिखाई दे रही है। अगर हम बात करें adani wilmar लिमिटेड की, तो 365 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 0.79% की तेजी है। यानी तेजी देखें या फिर आप गिरावट देखें तो 1% से नीचे ही है। अगर बात करें Adani ग्रीन एनर्जी लिमिटेड की, तो ये 1539 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 0.47% की तेजी है, लगभग आधा परसेंट की आपको तेजी दिखाई देगी। अदानी एनर्जी सॉल्यूशन की बात करें, स्टॉक 1101 के आसपास है, जहां पे 2.39% की शानदार तेजी बनी हुई है। अदानी एनर्जी सॉल्यूशन काफ़ी अच्छा कर रहा है और पिछले 2-3 ट्रेडिंग सेशन से इसमें तेजी का वातावरण बना हुआ है। अदानी टोटल गैस की बात करिए 1036 के आसपास, जहां पे आप देख लो कि 1.01% की तेजी, यानी यहाँ पर भी आपको तेजी जो है 1% के आसपास दिखाई देगी। इसके बाद अगर हम बात करें एसीसी सीमेंट की, तो 2209 के आसपास स्टॉक आपको दिखाई देगा, जहाँ पे 0.30% की तेजी है। और अंबुजा सीमेंट की बात करें तो यह 518 के आसपास, जहाँ पे 0.74% की गिरावट है। और एनडीटीवी 278 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 0.52% की गिरावट है। तो लगभग मिला जुला रुझान दिखाई दे रहा है, कुछ गिरावट है तो कहीं पे कुछ तेजी दिखाई दे रही है। अब एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, दिल्ली हाईकोर्ट ने अदानी एस्सार ग्रुप मामले में CBI जांच के आदेश दे दिए। तो ये जो अपडेट बड़ी निकल के आ रही है, दिल्ली हाईकोर्ट ने अदानी और एस्सार समूह के सभी अन्य जो कंपनियां उनके कोयले के आयात में अधिक वसूली के आरोपों की CBI और दूसरी तरफ राजस्व खुफिया निदेशालय जांच के आदेश दे दिए। तो कोर्ट ने केंद्रीय एजेंसियों से कानून के अनुरूप कार्रवाई करने को कहा है। हाई कोर्ट ने कहा है कि इस मामले की वास्तविक स्थिति की जांच हो और नियमों का उल्लंघन करने वाली कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। हाई कोर्ट का ये निर्देश जनहित याचिका के जवाब में आए। ये एक याचिका में centre for public interest litigation की ओर से जो दायर की गई याचिका थी उसमें देख सकते कि हर्ष मंदर ने यह दायर की थी और अब इस मामले की जो जांच है एसआईटी से इसकी जांच करने की मांग की गई है। तो देख सकते हो पिछले महीने डीआरआई ने कोयले के आयात के अधिक मूल्यांकन के लिए अदानी समूह की जांच फिर से शुरू करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से अनुमति मांगी थी। सिंगापुर से सबूत इकट्ठा करने के लिए सुप्रीम कोर्ट की मंजूरी का भी अनुरोध किया था। तो फिर अब देख सकते हो कि अदानी ग्रुप फिर से एक नए मामले में फंसते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब इस बार ये कोयले की जो प्राइस है उसको लेकर मामला बन रहा है, जिसकी जांच अब होगी। और आप देखें तो इसमें अभी क्या निकल के आएगा वो देखना होगा। इसके साथ में दूसरी और भी कंपनियां हैं, एस्सार ग्रुप भी इसमें शामिल है। तो जो कोयला इंपोर्ट किया गया है और उसके जो ऊपर का जो बिल है वो अधिक मात्रा में उसके बिल बना के दिए गए, ऐसा इसमें आप देखें तो एक इल्ज़ाम लगाया गया है। तो ये सारी जो बातें हैं ये साबित होगी आगे जब जांच होगी। फिलहाल CBI को इसकी जांच सौंपी गई है, कोर्ट ने इसके आदेश दे दिए। आने वाले समय क्या फैसला आएगा, लेकिन एक तरह से देखें तो थोड़ा सा सेंटीमेंट बिगड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी एक मामला तो सुप्रीम कोर्ट में, दूसरी एक और जांच शुरू हो गई है। वैसे अदानी ग्रुप के अंदर लोगों ने जो निवेश किया उसको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिला है। देख सकते हो कि ग्लोबल फंड ने करीब सिक्स बिलियन डॉलर का अदानी ग्रुप में निवेश किया है फाइनेंशियल 2023 में। तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बावजूद भी देखें तो करीब बावन हज़ार करोड़ का भारी भरकम निवेश किया गया 2023 में ग्लोबल स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टर ने। इसके अलावा रिटायरमेंट और इंश्योरेंस फंड जो है उन अलग अलग फंड हाउस ने काफ़ी बड़ा निवेश किया है। तो प्राइम डाटाबेस की तरफ से जो जानकारी दी है उसमें 52,570 करोड़ का निवेश किया गया है मार्च से लेकर अक्टूबर के दरमियान। इसमें ज़्यादा करके जितनी भी डील हुई है वो सारी बल्क और ब्लॉक डील के माध्यम से ही हुई है। सबसे जो बड़ा निवेश है वो जीक्यूजी पार्टनर के राजीव जैन का है, करीब फोर बिलियन डॉलर का उन्होंने निवेश किया है। जीक्यूजी पार्टनर के अलावा देखें तो आपको यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के तौर पे यहाँ पे अबू धाबी की इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी जो फर्म है उन्होंने यहाँ पे काफ़ी अच्छा निवेश किया है। अदानी एनर्जी सॉल्यूशन में, अदानी पोर्ट्स में और इसके अलावा अदानी पावर में उनका निवेश काफ़ी ज़्यादा है। कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी ने भी 2.69% की स्टेक लिया अदानी ग्रीन एनर्जी में करीब 470 यूएस डॉलर का निवेश करके। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के बड़े फंड हाउस ने भी देख सकते कि मार्च से जून के दरमियान अदानी एनर्जी सॉल्यूशन में काफ़ी बड़ा निवेश किया है।
इसके अलावा टेक्सास की एम्प्लॉय रिटायरमेंट जो सिस्टम है उनके माध्यम से भी निवेश किया गया है। सऊदी अरेबिया की general organisation for social insurance ने भी यहाँ पे निवेश किया। New York state common retirement fund ने भी निवेश किया है। वॉशिंगटन स्टेट इन्वेस्टमेंट बोर्ड की तरफ से भी निवेश हुआ है। बीटी पेंशन स्कीम ने निवेश किया है। Delaware public employee retirement scheme. तो इस तरह से बहुत सारी अलग अलग जो फंड्स हाउस है उन्होंने काफ़ी बड़ा निवेश किया है अदानी ग्रुप में। यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। अदानी ग्रुप की तरफ से देखें तो मनोज कुमार शर्मा जो अब सी एच आर ओ होंगे अंबुजा सीमेंट के अंदर, एक नई अपॉइंटमेंट की गई है। तो Manoj Kumar Sharma chief human resource officer बनेंगे और नवंबर से आप देखें तो उनकी जो अपॉइंटमेंट है जो लागू हो चुकी है। तो कंपनी अपने बिजनेस को, जिसमें आप देखिए एसीसी अंबुजा का अधिग्रहण किया, उसके बाद एक नई टीम तैयार करे ताकि तेज़ी से आगे बढ़े। सीमेंट सेक्टर में काफ़ी अधिग्रहण भी हो रहे हैं। कंपनी चाहती है कि पोजीशन उनकी नंबर वन की बन जाए सीमेंट में, जो इस समय अल्ट्राटेक के पास है, और इसीलिए लगातार बहुत सारे नई अपॉइंटमेंट की जा रही है, बहुत सारे फैसले लिए जा रहे हैं। इससे पहले वो आदित्य बिरला ग्रुप में ऑलरेडी अपनी सेवाएं दे चुके हैं। ऐसे में उनके पास वो टैलेंट है जिसके दम पे सीमेंट इंडस्ट्रीज में भी वो अपना झंडा गाड़ सकते हैं अदानी ग्रुप, और इसीलिए यहाँ पे इनकी अपॉइंटमेंट की गई है। एक बड़ी अपडेट और निकल गई, इस बार अदानी और अंबानी को पछाड़ के सावित्री जिंदल आगे निकल गई है। उन्होंने देखिए 2023 के दौरान अपनी जो संपत्ति है उसमें भारी भरकम इजाफा किया है और देख सकते हो कि इस बार उनकी जो संपत्ति वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है। तो ईयर टू डेट के हिसाब से देखें तो उनकी जो आय है वो सबसे ज़्यादा रही है, यानी इनकम उन्होंने सबसे ज़्यादा कमाई है, ज़्यादा उनका नेटवर्थ बढ़ा है। जिंदल ग्रुप की सावित्री जिंदल की जो दौलत है उसमें 9.5 बिलियन की वृद्धि हुई है। दुनिया की वो बासठवीं सबसे बड़ी रईस अरबपति है। उनकी संपत्ति की बात करें इसमें 25.3 बिलियन डॉलर की उनके पास टोटल संपत्ति है। वैसे मुकेश अंबानी जो इस समय देखें तो दुनिया के तेरहवें अरबपति है, उनकी दौलत में सिर्फ 5.16 बिलियन डॉलर का ही इजाफा हुआ है और इस समय 92.3 बिलियन डॉलर की उनके टोटल इस संपत्ति आप देखें तो उनकी दौलत दिखाई देगी आपको। इसके अलावा गौतम अदानी की बात तो उनकी जो संपत्ति है उसमें 35.4 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है और वो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट की वजह से इस बार उनको झटका लगा था। इसके अलावा अगर आप देखें तो अदानी ग्रुप करीब 6000 करोड़ का निवेश करने जा रहे हैं अंबुजा सीमेंट के लिए और अंबुजा सीमेंट के जो कैपेसिटी है उसको बढ़ाना चाहते हैं। और देख सकते हो कि करीब वन थाउजेंड मेगावाट क्षमता वाले यहाँ पे जो ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट स्थापित करने की योजना कंपनी ने बनाई है और इसके लिए करीब 6000 करोड़ का निवेश किया जाएगा। और अदानी ग्रुप आप देखें तो आने वाले समय में अपने गुजरात और राजस्थान में बहुत सारे सौर प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं, जिससे जो इनकी कैपेसिटी को बढ़ाया जा सके और जो भी पोल्यूशन है उसको रोकने के लिए ग्रीन एनर्जी के माध्यम से सीमेंट का निर्माण किया जाए। तो आप देख सकते हो कि कंपनी लगातार बहुत सारे फैसले ले रही है जिसका पॉजिटिव असर आने वाले समय देखने को मिलेगा और ये अपनी जो क्षमता उसको बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। आप देख सकते हो।
अपनी जितनी भी वो प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी है उसको ग्रीन एनर्जी के माध्यम से आप पूरा करना चाहते हैं ताकि आने वाले समय पोल्यूशन कम हो जाए। और कंपनी देख सकते हो कि 2030 तक के लिए अपना जो टारगेट सेट कर दिया कि कम से कम 85 परसेंट ग्रीन एनर्जी के माध्यम से अपने सीमेंट का उत्पादन करेंगे। तो कुल मिला के ये काफ़ी बड़े फैसले जो आने वाले समय Adani group को ऊपर लेके जा सकते हैं। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर यहाँ पे निवेश शुरू करें, क्योंकि बाजार में एक लंबी तेजी की शुरुआत हुई है, लेकिन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर अभी वेट करें क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अभी फैसला नहीं दिया है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.